प्रेंग्स आज हम सब डेलीवेर डैमंड्स एरिंग का कलेक्शन से देखने वाले जो की कल्यांज जोलर्स है अगर आपने चैनल पर नाए है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दिजिएगा बेल आइकन कॉल पर जरूर कर दिजिएगा फर्जो एरिंग है यह आपको 22 के गोल में मिल रा है नौरत स्टोन इसमें यूज क्या गया है 5.4 फोर ग्राम इसका ग्रॉश वेचा फाइपन्ट्टव ग्राम का गोल्ड यूज क्या गया है यह अप्रॉक्समेट्ली सिक्स्टी थाउजर में आपको स्टेफ में में मिल रा हाए नेक्स्ट वाला यह आपको 18 करेट गोल में मिल रहा 2.87 ग्राम ग्रॉस वेट है 2.81 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया है यलो गोल्ड में है यह 31 सेंस का डामड यूज किया गया इसमें यह अप्रोक्स्मेटली 54,000 में आपको मिल जाएगा यह वाला बहुत ही प्यारा लग रहा है रोज गोल में है गोल्ड का प्यूटी 18 के रेट है 2.72 ग्राम ग्रॉस वेट है इसका 2.68 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया है 19 सेंस का डामड यूज किया गया इसमें 41,000 के अप्रोक्स में आपको मिल जाएगा डेली यूज किजेगा बहुत प्यारा सा यह रिंग यह नेक्स्ट वाला इसका वी डिजन बहुत अच्छा है यह भी आपको रोज गोल्ड में मिल रहा है 2.23 ग्राम इसका ग्रॉस वेट ह 2.18 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया गोल्ड का प्रिविटी 18 के रहा है 27 सेंस का डामड यूज किया गया इसमें इसमें स्क्रू आपको स्टैप में मिल रहा है 41,040 रुपीस के अप्रोक्स में यह रिंग आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वन है यह आपको यल्लो ग्राम में मिल रहा वर्ड का प्रिविटी 18 के रहत है 2.53 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है डेली यूज की जगा इभे बहुत खुपसरत है 2.47 ग्राम का ग्रॉल्ड यूज किया गया इसमें 31 सेंस का डामाड यूज किया गया यह अप्रोक सिक्स पूर ग्राम का गोल्ड यूज किया गया 23,000 के अप्रोक्समें एरिंग आपको मिल जाएगा 10 सेंस का डामांड यूज किया गया इसमें कम बजेट में आपको बहुत प्यारा सा एरिंग आपको मिल रहा नेक्स्ट वाला है 1.87 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 1.75 ग्राम क इसमें गोल यूज किया गया 58 एक सेंस का डामांड है इसमें एक प्रोक्समेटली 61,500 में मिल जाएगा आपको यह वाला 2.37 ग्राम का ग्रॉस वेट है 2.3 ग्राम के सिसमें गोल्ड एक मिल रहा है सलिंग जाए आपको मिल रहा है आजके अरी इरिंग्सेली डेली के लिए बहुत ही खुपसुरत है नेक्स्ट वाला एक ट्राइंगल सेप में आपको मेल राए 3.75 ग्राम इसका ग्रॉस होएक है सभी आपको इतिंटेत गोल्ड में मिल रहा है इसका गोल्ड रोज गोल्ड में बना हुआ है 3.66 ग्राम का गोल्ड यूचिक यागा इसमें 47 सेंस का डाम गोड़ यूज किया गया है 23 सेंस का डामंड है 42000 के अप्रोक्स में यह आपको यह रिंग मिल जाएगा है इसमें आपको सेमी प्रीसे स्टोन यूज किया गया है रूबी है 3.39 ग्राम का ग्रॉष वेठ में 3.23 ग्राम का गोली यूज किया है सेवंटेन सेंस का डामंड इसमें ए एप्रॉक्समेटली फोटी वन थाउजं में आपको मिल जायेगा नीक्स्ट वाल आई आपको रोजगोल में मिल रहा 3.74 ग्राम इसका ग्रॉस वेटेज 3.65 ग्राम का गोल्ड यूच किया गया 46 सेंस का डामंड है इसमें लगा हुआ एप्रॉक्स्मेटली 68,000 में आपको मिल जाएगा वेयर करने पे बहुत ही प्यारा लगेगा यह रिख नेरवे आप इसका लुप देख सकतो काहँ भी प्यारा से आए नेक्स्ट वाला यह भी आपको रोज गोल में मिल रहा है 3.14 ग्राम ग्रॉस वेट है 3.08 ग्राम का इसमें गोल्ड यूज किया गया है 29 सेंस का डामंड है अप्रोक्स्मेटली यह आपको 48,000 में मिल जाएगा नेक्स्ट वाला इसमें सेमी प्रेसे स्टोन यूज किया गया है कलर स्थोन है 6.83 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 6.37 ग्राम का गोल्ड यूज किया गया है पोटी सेंस का डामंड है यह आपको होपनी येरिंग जैसा है बाट है नहीं होपनी येरिंग 87,500 में आपको मिल जाएगा इसका डियाइन देख सकतो बैक सेट में स्कूरू स्टैप में दिया गया है वेर करने पर बहुत इक अपसुरत लूप देगा यह भी नेक्स्ट वाला इसमें भी कलर स्टोन यूज किया गया रूबी है सेमी प्रिसिस 4.3 ग्राम इसका ग्रॉस होईते 3.56 ग्राम का गूल्ड यूज किया गया रोज गूल में आपको मिल रहा है यह त्टी शेंस का डामंड यूज किया गया इसमें एप्रोक्शमेटली 5600 में बहुत ही खुब्सूरत है नेक्स्ट वाला यह भी आपको हैंगिंग में मिल रहा 18 क्रेट रोज गोल्ड में बना हुआ है यह 3.06 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 3.04 ग्राम का गोली युच किया गया इसमें 14 सेंज का डामांड है यह प्रॉक्समिटली 35,910 रुपीज में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाला स्टर्ड है 2.8 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 2.73 ग्राम का इसमें गोल्ड युच किया गया है 33 सेंज का डामांड युच किया गया इसमें यह प्रॉक्समिटली 49,000 में आपको मिल जाएगा इसक्रू आपको स्टेप में मिल रहा है नेक्स्ट वाला है 3.55 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 3.45 ग्राम का गोल्ड युच किया गया है 49 सेंज का डामांड युच किया गया इसमें इसक्रू आपको स्टेप में मिल रहा है यह अप्रॉक्समिटली 67,940 रुपीज में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाला एरिंग यह भी आपको रोजगोल में मिल रहा है 2.99 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 2.93 ग्राम के इसमें गोल्ड युच किया गया है 27 सेंज का डामांड युच किया गया इसमें इह अप्रॉक्समिटली 45,970 रुपीज में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट वाला ही हो पी आरिंग है यह लोगोल में आपको मिल रहा है 3.21 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 3.19 ग्राम का गोल्ड युच किया गया इसमें 37 सेंज का डामांड युच किया गया बैक्सेट से आप इसका डिजाइन देख सकतो इस टैप में है अप्रॉक्समेटली 61,000 में आपको मिल जाएगा फ्रॉंट से आपको इस टैप में मिल रहा है नेक्स्ट वाला है इसमें आपको डांसिंग डामंड लगा हुआ मिल रहा है 2.7 ग्राम ग्रॉस वेट है 2.65 ग्राम का गोल्ड युच किया गया है 30 सेंज का डामंड है इसमें लगा हुआ यह अप्रॉक्समेटली 52,230 रुपीज में आपको मिल जाएगा फ्रेंड्स वीडियो अगर अच्छी लेगा तो एक लाइक कर दीजिका आपको लाइक और कमेंट्स मुझे बहुत जादा मोटिवेट करता है नेक्स्ट वाला है यह आपको रोज गोल्ड में मिल रहा है गोल्ड का प्यूट्य सबका 18 करेट ही है 3.38 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 3.31 ग्राम का गोल्ड यूच किया गया है डामांड आपको 38 सेंस का मिल रहा है लगा हुआ यह एप्रॉक्समेटली 57,800 में आपको मिल जाएगा नेक्स्ट एरिंग फ्लावर प्याटन में बहुत ही प्यारा सा एरिंग आपको मिल रहा है 2.17 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है डेली यूच कर सकतो है पिसे भी 2.11 ग्राम का गोल यूच किया गया इसमें 31 सेंस का डामांड लगा हुआ है आप स्क्रूब इसका देख सकतो है यह एरिंग आपको 45,920 रुपीज में मिल जाएगा नेक्स्ट वालाई आपको होपी एरिंग मिल रहा फ्रंट सेंस का डियाइन देख लेजे रोस गोल में है यह 2.91 ग्राम इसका ग्रॉस वेट है 2.87 ग्राम का गोल यूच किया गया 20 सेंस का डामांड लगा हुआ है इसमें बैक सेंस आपको इस टेप में मिल रहा यह इरिंग आपको 43,000 के अप्रॉक्समान मिल जाएगा डेली यूच कीजेगा बहुत ही खुपसरत लएगा इरिंग इसका डिजाइन भी लीफ पैटर्न में बना हुआ तो लुक बहुत खुपसरत आ रहा इसका नेक्स्ट वाला इसे पर आप ऊकेजिनली वेर कीजेगा बहुत अच्छा लएगा डेली यूच नहीं कर सकते हैं 3.4 ग्राम इसका ग्रॉस विटे 3.35 ग्राम का गोली यूच किया गया 22 सेंस का डामंड है यह अप्रॉक्समेटली 43,480 रुपीज में आपको मिल जाएगा फ